मेरठ के थाना मुंडाली क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली चौकी मऊखास के चौकी प्रभारी सुभाष चंद्र, हल्का इंचार्ज कोशिंदर, सिपाही सिद्धांत चौकी के अन्य पुलिसकर्मी शराब के नशे में धुत सिसौली निवासी वृद्धा के घर में रात्रि के समय घुसकर तोड़फोड़ और गाली गलौज करते हुए जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए मारपीट करने लगे। रात्रि के समय अफरा तफरी मच गई और चीख पुकार सुनकर पड़ोस में सो रहे पड़ोसी मौके पर पहुँचे तो शराबी पुलिसकर्मी सरकारी जीप को लेकर गिरते पड़ते भाग निकले। घायल 80 वर्ष वृद्धा प्रकाशो देवी को पड़ोसियों ने उपचार के लिए एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया है। घायल प्रकाशो देवी को शराबी पुलिसकर्मियों की मारपीट के कारण कूल्हे में फ्रैक्चर हो गया है। पुलिस की इस घिनौनी हरकत से क्षेत्र के गाँव में भारी आक्रोश पुलिस के खिलाफ दिख रहा है। पुलिस की गुंडई के खिलाफ क्षेत्र के प्रतिनिधि समेत गाँव की सैकड़ों महिलाएँ इंसाफ के लिए ज़िले के कप्तान रोहित सिंह साजवान के दरबार पहुंचकर कार्यवाही की मांग कर रही हैं। सभी आरोपी पुलिसकर्मियों को निलंबित करने की मांग की जा रही है। चौकी प्रभारी सुभाष चंद्र समेत अन्य पुलिसकर्मियों ने इन दिनों क्षेत्र की भोली भाली जनता को डरा धमका कर उनसे वसूली करने का काम भी शुरू कर दिया है। ये आरोप कप्तान दरबार पहुँचे जिला पंचायत सदस्य के पुत्र दुष्यंत तोमर ने मऊखास चौकी के सभी पुलिसकर्मियों पर लगाते हुए ज़िले के कप्तान रोहित सिंह सजवान को शिकायत पत्र सौंपा है। पूरी चौकी को निलंबित करने की मांग भी की है।
मैं दुष्यंत तोमर, जिला पंचायत सदस्य पुत्र व पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष मेरठ कॉलेज। थाना मुंडाली के मऊखास पुलिस चौकी इंचार्ज सुभाष चंद्र दरोगा और उनके साथ तस्लीम अहमद व तीन चार पाँच छः पुलिस वाले और अज्ञात लोग ग्राम सिसोली में दलित परिवार के घर में गए और जाकर वहाँ महिलाओं के साथ बदतमीजी करी। घर महिलाओं महिलाओं के साथ बदतमीजी करते हुए उनके घर का गेट तोड़ दिया। गेट तोड़कर उनके साथ महिलाओं के साथ बदतमीजी करी, मारपीट करी, जाति सूचक चमार चट्टे का शब्दों का इस्तेमाल करा और बेहद शर्मनाक ये घटना है कि पूरे क्षेत्र के अंदर उसने तानाशाही और पूरे क्षेत्र के अंदर पैसों की एक दलाली का काम कर रहा है। हमारा कप्तान साहब से निवेदन है, हम कप्तान साहब से प्रार्थना करते हैं कि 80 साल की बुढ़िया है जिनके साथ उसने मारपीट करी है, इनका कुल्ला अभी भी सूजा पड़ा है।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।